Hello and welcome to all, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से SSG GURUKUL के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। डेली बेसिस पे मैं आपके सामने 10-10 15-15 मिनट के करंट अफेयर टॉपिक वाइज प्रदर्शित करता हूं और आप लोग को बहुत मजा आ रहा है उसमें। तो आज हम लोग बताइए किस चीज की बात करने वाले हैं। थंबनेल आपने देख लिया होगा और ये भी आपको लिखा गया है। तो वर्ष 2022 में जनवरी 2022 से लेकर दिसंबर 2022 आज की डेट के पहले पहले जितने भी रिपोर्ट आई हैं, जितने भी Index आई हैं और जितने भी आपके जो रैंकिंग दी गई हैं, है ना, आयोग की जो रैंकिंग दी गई है संस्थान के द्वारा, उन सभी पे चर्चा करने वाले हैं। बात समझ आ रही है? तो हो सकता है 2022 में 2021 की रिपोर्ट भी आई हो, तो हम लोग 2021 की वो रिपोर्ट जरूर पढ़ेंगे जो 2022 में प्रदर्शित की गई थी। अच्छा, प्रश्न कैसे बनते हैं? पहला प्रश्न ये बनता है, अगर वो अंतरराष्ट्रीय रिपोर्ट है, समझिएगा, यदि वो रिपोर्ट अंतरराष्ट्रीय है तो वो आपसे भारत की रैंकिंग पूछेगा, हो सकता है वो पहला स्थान पूछे, हो सकता है कि वो ये कह दे कि ये रिपोर्ट किस संस्थान के द्वारा जारी की जाती है और उस संस्थान का मुख्यालय क्या है। तो ऐसे प्रश्न आपके पूछे जाते हैं। मैं आपके सामने टोटल 26 रैंकिंग रिपोर्ट और सूचकांक प्रदर्शित करूंगा और इसी 26 में आने वाले संभावित जितनी भी परीक्षाएं हैं उनसे अगर सूचकांक से कोई क्वेश्चन आता है, रैंकिंग से प्रश्न आता है, रिपोर्ट से प्रश्न आता है, तो वो इसी क्लास से आएगा। तो इस आशा के साथ क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो ये मैंने लिख दिया है, अभी ऐसे वन बाय वन करके स्टार्ट करेंगे। तो पहली, पहला सूचकांक हम लोग को देखना है वैश्विक नवाचार सूचकांक, ग्लोबल इनोवेशन Index. तो ग्लोबल इनोवेशन Index में पहला स्थान मिला है स्विट्जरलैंड को और भारत का स्थान है 40। तो भारत का स्थान वैश्विक नवाचार सूचकांक में 40वां है और पहला स्थान है स्विट्जरलैंड का। इसके बाद इसको किसने जारी किया है? तो अंतरराष्ट्रीय विश्व बौद्धिक संपदा संगठन द्वारा इसको जारी किया गया है। इसकी स्थापना 1967 में हुई थी। इसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड है। और हम लोग कब, हम लोग प्रत्येक वर्ष में वो कौन सा दिन है जब हम लोग क्या मनाते हैं? विश्व बौद्धिक संपदा दिवस। Answer will be 26 of April. फिर से क्वेश्चन याद रखते हैं, वैश्विक नवाचार सूचकांक। अपने हाथ, अपने कान में हेडफोन लगाइए, आराम से सुनिएगा। वैश्विक नवाचार सूचकांक में भारत को 40वां स्थान प्राप्त हुआ है, पहला स्थान स्विट्जरलैंड को प्राप्त हुआ है। ये रिपोर्ट जारी करी है विश्व बौद्धिक संपदा संगठन ने, जिसकी स्थापना 1967 में हुई थी। 1967 में जी सेवन का भी मुख्यालय या जी सेवन की भी स्थापना हुई थी। जो पहले जी एट था वो जी सेवन हो गया है, रशिया उससे अलग हो गया। मुख्यालय इसका जिनेवा स्विट्जरलैंड है और 26 अप्रैल को हम लोग मनाते हैं विश्व बौद्धिक संपदा दिवस। दूसरे पे आते हैं ग्लोबल जेंडर गैप Index, वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक। तो वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक ये जारी करता है आपका विश्व आर्थिक मंच, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा इसको जारी किया जाता है और इसकी स्थापना 1971 में हुई थी। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का हेडक्वार्टर आपका स्विट्जरलैंड का लोग्री है।
इसके बाद ग्लोबल जेंडर गैप सूचकांक में पहला स्थान आइसलैंड को प्राप्त हुआ है। आइसलैंड की राजधानी है रेक्जाविक। आइसलैंड की जो राजधानी है वो है रेक्जाविक। आइसलैंड की जो राजधानी है वो है रेक्जाविक। और इसके बाद अंतिम स्थान है अफगानिस्तान। भारत को इस ग्लोबल जेंडर गैप सूचकांक में 135 नंबर मिला है। कितना? 135वें स्थान पर है भारत। चलिए अगला, वैश्विक शांति सूचकांक 2022 में पहला स्थान आइसलैंड को है, 135वां स्थान भारत का और अंतिम स्थान फिर से अफगानिस्तान का। तो वैश्विक शांति सूचकांक में सबसे अशांत कौन है? अफगानिस्तान। भारत कितने नंबर पर आ रहा है? 135। और पहले नंबर पर कौन है? आइसलैंड, राजधानी फिर से वही रेक्जाविक। और वैश्विक शांति सूचकांक जो जारी किया गया है institute for economic and peace, यहाँ पे पीस लिखा हुआ है तो इकोनॉमिक एंड पीस से ही याद रखना है, वैश्विक शांति सूचकांक है ना, institute for economic and peace America के द्वारा जारी किया जाता है। पहला स्थान आइसलैंड, 135वां स्थान भारत और अंतिम स्थान सबसे अशांत कौन? अफगानिस्तान। अगला है ना, तीसरे पे आते हैं। अब हम लोग तीसरे पर आते हैं। तीसरा देख लिया वैश्विक शांति, तो चौथे पे आते हैं। बात करेंगे विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक। तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक, बेटा भारत में भी राष्ट्रीय प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक की रिपोर्ट जारी की जाती है और यहां पर जो राष्ट्रीय प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक भारत के लेवल पर जारी किया जाता है वो सिर्फ ये बताता है कि किस राज्य में सबसे ज्यादा हमले पत्रकारों के ऊपर किए गए। तो बताइए 2022 में सबसे ज्यादा हमले किस राज्य में पत्रकारों के ऊपर हुए? तो आपका आंसर आएगा जम्मू एंड कश्मीर पर। जम्मू एंड कश्मीर पर। तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक यदि हम लोग अपने भारतीय संविधान की बात करें तो आर्टिकल 19 का 1 का ए आपका ये मौलिक अधिकार है प्रेस की स्वतंत्रता, और इसको कहते हैं लोकतंत्र का चौथा स्तंभ, फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी। तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 की रिपोर्ट में पहला स्थान नॉर्वे का है। नॉर्वे की राजधानी आपकी ओस्लो है और भारत का स्थान है 150वां, और इस सूचकांक को जारी किया है विदाउट बॉर्डर ने। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां पर इंपॉर्टेंट लिख भी दिया है मैंने। तो विदाउट बॉर्डर द्वारा जारी किया जाता है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक। चलिए अगला, विश्व खुशहाली सूचकांक। तो सबसे ज्यादा खुशहाल कौन है? हजार झीलों का देश, फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी है। भारत को मिला है 136वां स्थान। कौन जारी करता है विश्व खुशहाली रिपोर्ट, वर्ल्ड हैप्पीनेस Index कौन जारी करता है? तो संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क ये आपका जारी करता है, जो कि न्यूयॉर्क का है। तो फिर से याद रखेंगे, संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क न्यूयॉर्क के द्वारा ये जारी किया जाता है। तो विश्व खुशहाली सूचकांक 2022 में फिनलैंड को पहला स्थान और भारत का 136वां स्थान है। फिनलैंड को हम लोग हजार झीलों का देश भी कहते हैं। छठवें पे आते हैं, विश्व आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2022। तो विश्व आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में पहला स्थान सिंगापुर को मिला है, भारत का स्थान 89 है। तो विश्व आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में 89 नंबर पे भारत है और इसको जारी करता है द फ्रेजर इंस्टीट्यूट। ये कहाँ का है? कनाडा का। और कनाडा की राजधानी क्या है? ओटावा। कनाडा की राजधानी क्या है? ओटावा।
अगला, अब आते हैं वैश्विक भूख सूचकांक में, तो वर्ल्ड हंगर index 2022, इसमें 17 देशों को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है। हमको इस पर चर्चा नहीं करनी है, हमको ये देखना है कि विश्व भूख सूचकांक या वैश्विक भूख सूचकांक 2022 में भारत का कौन सा स्थान है। तो भारत को स्थान मिला है 107 नंबर, भारत को स्थान मिला है 107 नंबर। और इस रिपोर्ट को दो संस्थानों ने मिलकर जारी किया है, एक आयरलैंड की संस्था है और एक जर्मनी की संस्था है। तो आयरलैंड की संस्था का नाम है कंसर्न वर्ल्ड वाइड और जर्मनी की संस्था है वर्ल्ड हंगर हिल्फे संगठन। तो वर्ल्ड हंगर हिल्फे संगठन और कंसर्न वर्ल्ड वाइड ने मिलकर वर्ल्ड हंगर index 2022 जारी की। आयरलैंड की राजधानी डबलिन और जर्मनी की राजधानी बर्लिन, ठीक है। अगला, पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में पहला स्थान डेनमार्क ने हासिल किया है। डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन है और भारत का स्थान पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में 180 नंबर है। और इसको दो विश्वविद्यालयों ने मिलकर जारी किया है, येल विश्वविद्यालय अमेरिका और कोलंबिया विश्वविद्यालय ने। तो येल विश्वविद्यालय और कोलंबिया विश्वविद्यालय ने मिलकर पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 जारी किया, जिसमें भारत को 180 नंबरवा स्थान मिला है और पहला स्थान मिला है डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन है। नौवें नंबर रिपोर्ट पढ़ते हैं, भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार परसेप्शन Index यानी भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक करप्शन परसेप्शन Index 2022। तो सबसे कम भ्रष्टाचार वाले तीन देश हैं, सबसे जहां पे कम भ्रष्टाचार है वो तीन देश हैं आपके, वो स्कैंडिनेवियाई देश होंगे, फिनलैंड, न्यूजीलैंड एंड डेनमार्क। तो डेनमार्क, न्यूजीलैंड एंड फिनलैंड यहाँ पे सबसे कम भ्रष्टाचार है। भारत में भ्रष्टाचार में स्थान प्राप्त किया है आपका पचासवां। तो भारत का भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में पचासवां स्थान है। बहुत महत्वपूर्ण कि भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक कौन सी संस्था जारी करती है, तो याद रखिएगा जर्मनी की है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। तो बहुत महत्वपूर्ण, जहां जहां मैं महत्वपूर्ण बोलूं उसको जरूर याद रखिएगा, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2021 जारी किया गया, तो 2022 में जारी किया गया था, 2021 वाला। अगला एक्सपर्ट इनसाइडर रैंकिंग। तो एक्सपर्ट इनसाइडर रैंकिंग 2022 ये क्या बताता है कि प्रवासी, जो प्रवासियों के रहने के लिए दुनिया के सबसे योग्य शहर कौन से हैं, प्रवासियों के रहने के लिए दुनिया के सबसे योग्य शहर कौन से हैं, ये रिपोर्ट कहलाती है एक्सपर्ट इनसाइडर रैंकिंग 2022 और जारी करता है इंटरनेशंस। ये संस्था आपकी जर्मनी की है, जिसमें सबसे ज्यादा प्रवासियों के लिए रहने के लिए जो सबसे योग्य या सर्वोत्तम जगह है वो है आपकी मैक्सिको। पहला स्थान मैक्सिको को मिला है, भारत का स्थान 36वां है और अंतिम स्थान कुवैत को मिला है। तो अंतिम स्थान पर कुवैत है, भारत 36 नंबर पर है और पहले स्थान पर मैक्सिको है।
अगला, अंतरराष्ट्रीय बौद्धिक संपदा Suchkank 2022। अंतरराष्ट्रीय बौद्धिक संपदा Suchkank इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी Index 2022। तो अंतरराष्ट्रीय बौद्धिक संपदा Suchkank ये जारी कौन करता है? US chambers of commerce of global innovation policy centre द्वारा इसको जारी किया जाता है। इसमें पहला स्थान अमेरिका को प्राप्त हुआ और दूसरा और भारत का नंबर है 43। तो अंतरराष्ट्रीय बौद्धिक संपदा Suchkank में भारत का स्थान 43 है और कौन जारी करता है? तो आप कहेंगे US chambers of commerce of global innovation policy centre. पहला स्थान किसका है? यूएसए का। तो यूएस ने जारी किया, इसलिए पहला स्थान किसका है? यूएसए का। आते हैं बारहवीं रिपोर्ट पर, डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022 ऑटोक्रेटाइजेशन चेंजिंग नेचर। तो डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022 में कहां पर सबसे ज्यादा प्रजातंत्र देखने को हमको मिलता है? तो सबसे पहला स्थान दिया गया है स्वीडन को, भारत का स्थान है 93 और इसको जारी करता है स्वीडन का एक संस्थान है या विश्वविद्यालय है गुटेनबर्ग विश्वविद्यालय। तो गुटेनबर्ग विश्वविद्यालय द्वारा गुटेनबर्ग विश्वविद्यालय द्वारा डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022 पेश की गई, जिसमें पहला स्थान उसने खुद को दिया स्वीडन को, और भारत का स्थान 93 है, जिसमें डेमोक्रेसी के अनुसार कहां सरकार अच्छी चल रही है उसके बारे में बताया गया है। फिर आते हैं राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम Suchkank 2022। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम Suchkank 2022 में दो कैटेगरी आपको याद रखनी है, एक बड़े राज्यों की कैटेगरी और एक विशेष राज्यों की कैटेगरी। तो विशेष राज्यों की कैटेगरी में पहला स्थान प्राप्त हुआ है त्रिपुरा को और बड़े राज्यों की कैटेगरी में पहला स्थान प्राप्त हुआ है उड़ीसा को। किसने जारी किया है? तो केंद्रीय खाद्य और उपभोक्ता मंत्रालय ने इसको जारी किया है। अब आते हैं चौदहवीं रिपोर्ट पर, वार्षिक फ्रंटियर रिपोर्ट 2022। तो ये एनुअली फ्रंटियर रिपोर्ट, ये फ्रंटियर रिपोर्ट 2022 जो है वो क्या दर्शाती है कि सबसे ज्यादा ध्वनि प्रदूषण कहाँ है। फ्रंटियर रिपोर्ट 2022 ये हमेशा आपका ध्वनि प्रदूषण दिखाती है, सबसे ज्यादा ध्वनि प्रदूषण वाला शहर है। टोटल शहर इसमें कितने लिए गए, इसके बाद आपसे क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि इसको किसने जारी किया है। तो ध्वनि प्रदूषण वाला सबसे ज्यादा शहर कौन सा है, सबसे बड़ा शहर तो ढाका 119 डेसिबल बांग्लादेश, और दूसरे नंबर पर है मुरादाबाद जो उत्तर प्रदेश के भारत में है, है ना, यहाँ पे उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद जो कि भारत में होगा 114 डेसिबल, और इसको जारी करता है UNEP, United Nations Environmental Programme, इसका हेडक्वार्टर आपका नैरोबी केन्या है। तो यूएनईपी द्वारा फ्रंटियर रिपोर्ट 2022 जारी की गई, जिसमें ध्वनि प्रदूषण वाला सबसे ज्यादा शहर कौन सा माना गया, ढाका, और दूसरे नंबर पर मुरादाबाद। अगला प्रश्न, भारत प्रेस स्वतंत्रता Suchkank, है ना, अभी मैंने आपको बताया था भारत प्रेस स्वतंत्रता रिपोर्ट, है ना, प्रेस स्वतंत्रता रिपोर्ट, तो सर्वाधिक हमले वाला राज्य कौन सा है, जम्मू कश्मीर, और ये रिपोर्ट जारी करता है rights and risk analysis group. Okay, तो ये मैंने आपको बताया था थोड़ी देर पहले। फिर आते हैं विश्व वायु शक्ति Suchkank 2022, यानी विश्व वायु शक्ति Suchkank, यानी कि किस देश की एयरफोर्स सबसे ज्यादा पावरफुल है, उसमें भारत की जो एयरफोर्स है उसको तीसरा स्थान मिला है। याद रखिएगा, भारतीय वायुसेना को तीसरा स्थान मिला है, जबकि पहला स्थान अमेरिका को मिला है। और विश्व वायु शक्ति Suchkank 2022 किसने जारी किया है, तो world directory of modern military aircraft, याद रखिएगा world directory of modern military aircraft. Bharat का स्थान, भारतीय वायुसेना का स्थान तीसरा है।
अगले प्रश्न पर आते हैं। वित्त वर्ष 2021-22 में देखा जाए तो फाइनेंशियल ईयर 2021-22 में भारत को सबसे अधिक एफडीआई किस देश से प्राप्त हुई, यानी सबसे ज्यादा प्रत्यक्ष विदेशी निवेश हमको प्राप्त हुआ है सिंगापुर से। और ये रिपोर्ट किसने दी है? केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय ने। इसके बाद migration and development brief report 2022। अब ये migration and development brief report 2022 क्या है कि 2021 में, देखो 2022 में ये रिपोर्ट आई है, 2021 की है, ठीक है ना। तो 2021 में विदेशों से सबसे ज्यादा प्रेषित धन प्राप्त करने वाला देश भारत निकला। यानी कि 2021 में विदेशों से जितना पैसा भेजा गया है कि कोई मतलब कोई व्यक्ति किसी दूसरे देश में रह जाकर और वहां का पैसा अपने देश में भेज दे, तो विदेशों से जो सबसे ज्यादा प्रेषित धन है वो धन प्राप्त करने वाला देश आपका है भारत। तो याद रखिएगा विश्व बैंक ने ये रिपोर्ट जारी करी है, migration and development brief report 2022 के अनुसार बताया गया कि 2021 में विदेशों से सबसे ज्यादा प्रेषित धन प्राप्त करने वाला देश कौन था? भारत। अगला, वैश्विक सतत विकास रिपोर्ट 2022। वैश्विक वैश्विक सतत विकास रिपोर्ट यानी कि ग्लोबल सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट 2022 में पहला स्थान फिनलैंड को प्राप्त हुआ, भारत का स्थान 121वां है। और इस रिपोर्ट को जारी करता है sustainable development solution network, sustainable development solution network. इसके बाद आते हैं 20वें नंबर पर, वैश्विक कौशल रिपोर्ट 2022 में भारत का स्थान 68वां है। याद रखिएगा वैश्विक कौशल रिपोर्ट यानी ग्लोबल स्किल रिपोर्ट 2022 में भारत को 68वां स्थान प्राप्त हुआ है। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस Suchkank में, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस यानी कि जो सबसे ज्यादा बिजनेस के रूप में अपने आप को निर्भर बना रहे हैं, आत्मनिर्भर, तो ease of doing business index 2022 में है ना भारत में कौन सा राज्य नंबर वन पर है? भारत की रिपोर्ट है, तो भारत में कौन सा राज्य नंबर पर एक पर है? आंध्र प्रदेश। इसी के बाद अगला क्वेश्चन, अगला, भारत में औद्योगिक निवेश को, भारत में औद्योगिक निवेश को आकर्षित करने वाला भारत का सबसे पहला राज्य कौन सा है, यानी कि भारत का सबसे बड़ा राज्य वो कौन सा है या अग्रणी राज्य कौन सा है जिसने भारत के सभी औद्योगिक टाइकूनों को अपनी ओर आकर्षित किया है, तो आप कहेंगे आंध्र प्रदेश। तो इसको अच्छे से पढ़ लीजिए। भारत में औद्योगिक निवेश आकर्षित करने वाले राज्यों की सूची में पहला स्थान वर्ष 2022 में प्राप्त हुआ आंध्र प्रदेश को। वेतन रुझान सर्वेक्षण 2022, वेतन रुझान सर्वेक्षण 2022 ये अंतरराष्ट्रीय रिपोर्ट है। इसमें यह बताया जाता है कि किसी देश की, किसी देश की आ, जो पर कैपिटा इनकम है, जो पर कैपिटा इनकम है प्रति व्यक्ति आय, उसकी वास्तविक आय में कितनी वृद्धि हो रही है, है कि नहीं। तो वेतन रुझान सर्वेक्षण 2012 में 22 में दुनिया में वास्तविक वेतन में सबसे अधिक वृद्धि वाला देश शामिल हुआ भारत। इसको किसने जारी किया है? एम्प्लॉयमेंट कंडीशन अब्रॉड लंदन ने। याद रखिएगा एम्प्लॉयमेंट कंडीशन अब्रॉड लंदन द्वारा ये संस्था है जिसने कहा है क्या कि वेतन रुझान सर्वेक्षण 2022 की रिपोर्ट में सबसे ज्यादा वेतन में वृद्धि किसी की हुई है तो वो किस देश में हुई है? भारत में।
ठीक है, I wish मेरे साथ आपको याद भी होता चल रहा होगा, बस दो तीन बार आपको पढ़ लेना है मेरे साथ। एक बार में तो नहीं याद होगा मेरे भाई, है ना, लेकिन आपको दो तीन बार में जरूर याद हो जाएगा। मेरी बातें आपको लगातार सुनते चले जाना है, वो सारी बातें आपको याद हो जाएंगी। अब दुनिया में वो कौन से शहर है जो सबसे ज़्यादा रहने योग्य है, है ना, वो सबसे सर्वोत्तम शहर कौन से हैं दुनिया के, जहाँ पर लोग रहने के लिए बड़े प्यासे हैं, जो रहने के लिए सबसे उपयुक्त माने जाते हैं। तो ग्लोबल या कह सकते हैं इंटरनेशनल या ग्लोबल लिवेबिलिटी index 2022, दुनिया के सबसे योग्य शहर रहने के लिए कौन से हैं? तो सबसे पहला शहर वियना माना गया है। तो वैश्विक लिवेबिलिटी Index 2022 की रिपोर्ट में पहला देश जिसमें रहने योग्य सबसे ज़्यादा साधन उपलब्ध हैं वो वियना है, ऑस्ट्रिया का। इसमें कुल 140 शहर शामिल किए गए, जिसमें दिल्ली का स्थान 112वां और मुंबई को 170वां स्थान मिला है। और ये अंतिम स्थान मिला है दमिश्क को, दमिश्क सीरिया की राजधानी है। और ये रिपोर्ट जारी करी है किसने? इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ने, ठीक है ना। तो economist unit intelligence unit London ने इस रिपोर्ट को जारी किया है। तो वैश्विक लिवेबिलिटी Index 2022, ग्लोबल लिवेबिलिटी Index 2022 में पहला स्थान वियना का है, ऑस्ट्रिया की राजधानी है वियना। भारत के दो शहर थे, दिल्ली और मुंबई। दिल्ली को 112वां स्थान, मुंबई को 170वां स्थान प्राप्त हुआ। अब बात करेंगे हम लोग आज के लास्ट स्लाइड की, और ये आपके 26 रिपोर्ट्स आपको समझ में आ गई होंगी। विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2021 दो 2022 में पेश की गई है। तो विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2021 के तहत सबसे ज़्यादा प्रदूषित राजधानी, विश्व की सबसे ज़्यादा प्रदूषित राजधानी दिल्ली मानी गई है। और इस रिपोर्ट को जारी किया है I Q air switch firm ने। किसने जारी किया? I Q air switch firm ने। आज का last question, world competitiveness index 2022। तो विश्व प्रतिस्पर्धात्मक Suchkank 2022 में पहला स्थान डेनमार्क को मिला और सैंतीसवां स्थान भारत को। और इस रिपोर्ट को जारी किया है प्रबंधन विकास संस्थान ने। किसने जारी किया? प्रबंधन विकास संस्थान ने, आईएमडी ने इसको जारी किया है, जिसका मुख्यालय कहां पर है? स्विट्जरलैंड में है। जिसका मुख्यालय आपका स्विट्जरलैंड में है। तो इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब मैं आपसे चार प्रश्न पूछूंगा, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। मैं आपसे चार प्रश्न पूछूंगा, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। और अगर आपको नहीं आता, यदि आपको लगता है कि अभी आपको समझ में नहीं आया है, तो ये चार प्रश्न के पहले वीडियो पॉज कर लो, एक बार फिर से देख लो और इसके बाद ये चार आंसर दीजिएगा, एक साथ आंसर दीजिएगा, है ना। विश्व खुशहाली सूचकांक, विश्व खुशहाली सूचकांक 2022 में, 2022 में भारत का स्थान क्या रहा? विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक, विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2022 में भारत का स्थान क्या रहा? अगला नेक्स्ट प्रश्न है, है ना, ग्लोबल हंगर Index में वैश्विक भूख सूचकांक में भारत का स्थान क्या रहा? ठीक है, इसके बाद भ्रष्टाचार धारण सूचकांक में, धारण सूचकांक में भारत का स्थान कौन सा रहा? तो यहां पर ये चार प्रश्न के उत्तर आप लोग को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देने हैं। ठीक है, चलिएगा, जिसका भी आंसर सारे सही आ जाएंगे उसका कमेंट मैं पिन कर दूंगा। ये चारों में से आपको बताना है भारत की रैंकिंग, भारत की रैंकिंग। कृपया करके आंसर जरूर बताएंगे और फिर इंतजार करेंगे कल के वीडियो का। कल मैं आपके सामने वीडियो लाने वाला हूं। अभी 2022 में पूरे एक वर्ष में किस सम्मेलन की बैठक किसकी, किस सम्मेलन की बैठक कहां पर हुई थी, उसका आयोजन किसने किया था, अध्यक्षता किसने की थी, हेडक्वार्टर उसका कहां था, नाटो का बैठक कहां हुई, जी सेवन की बैठक कहां हुई, सार्क की बैठक कहां पर हुई। तो वर्ष 2022 में जितनी बैठक हुई थी वो सारे को मिलाकर उनके क्वेश्चन बनाकर उनकी चीज़ों से कैसे प्रश्न बनते हैं उनको उठाकर मैं आपके सामने प्रदर्शित करूंगा। कल जल्द ही से इसको वीडियो को देख लीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा, पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये बोलना कर्तव्य है, हर यूट्यूबर बोलता है, मैं सोचता हूँ मैं भी बोल दूँ। ठीक है, थैंक यू।